अब है अब है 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 हलो मैं दियर स्टुनेंट्स वेलकम बैक ओन दिस यूटूब प्लैटफॉर्म दिस इस अतीश अधियर वोचिंग माय यूटूब चैनल अंगरेजी एकडमी दियर स्टुनेंट्स टुड़ी वी आ गांक दिसक्स दे मोस्ट इंबोरेंट पार्ट ऑफ एक्जाम का सबसे महतो पन हिसा जो गोंप्रिथी पार्ट है इस पर अपनद डिस्कस करएगे देंगी कंप्रिणचिव पार्ट किया होता है कि यह हुता है इद आ आपको क्या करने हैं उसमें से आपको इसमें को आपको 1 और वह पर 55 कृसे ऊंभ safe है वहां पर का have questions और वह आपको क्या करने हैं उसमें से आपको solve करने हैं तो ऐसा कोई exam नहीं है जिसके अंदर comprehensive नहीं आता है कोई भी आप exam ले लिए सभी exams के लिए सबसर। इंसे इंपोर्टेट पार्ट है वह यह comprehensive पार्ट कि अब देखिए पहला जो हमारा पेशेज दे रखाए इसके अंदर हमने कि यह जापानी मोनेटरिंग सिस्टम केंड डिटेक्ट है वेन पीपल आप टू टाइट टू वर्क सेफली एक जो जापानी का जो जापान का मोनेटरिंग सिस्टम जो है जापान का जो मोनेटरिंग सिस्टम है न ये बता देता जब भी लोग थके हुए ओते न जो आप वह सेफली कोई भी काम नहीं करते हैं ठक जाते है तो उनका जो मोनेटरिंग सिस्टम है कि वह पहले हПрता देते है यानिकि एवन विप New जाने से पहले वह बता कि यह वाला आदमी ठका हो अहाई ऐसा मत्पब उनके पास में मोरिटिंग सिस्टम है शिस्टम एनलेसिस वॉइस पैटन और वो क्या करता है इसके जो साइन है किसके फटिक कम जोगता है फटकान थखान का जो उनका सिग्नल है जो उनका साइन है जो उ उन्होंने क्या किया जो इयर पायलेट कनेज़ेर और यह ट्राफिक कट्रॉलर होते हैं उनहों कर्या and who is Upgrade जो और हो फॉनको आव सेता है इसकी आव सकता है प्रिमिनीरिक ट inherently agOLD है ऑब इन प्ऱॉम और जे जो टेस्ट है वो एक आसाजनक रहा उनका प्रमाइजिंग रहा उनका यानि कि जो भी उन्होंने टेस्ट किया था प्राणिबिक टेस्ट वो एक आसाजनक टेस्ट रहा इसलिए रिस्टर्चर्च प्लान्ट ट्राय आउट दे सिस्टम और पालेट एंड एर ट्राफिक कंट् मानवी भूल है वो अकाउंट फूर कम दोता है जिम्मेदार होती है 80% of all air accident worldwide यानि कि हवाई जो गटने होती है उनकी 80% जिम्मेदार जो मानवी भूल होती है मनुशे की भूल के कारण ही वो गटने होती है if the tests are successful the system could be usage in any transport system where voice command can be monitored ये टेस्ट क्या रहा शफल रहा जैसे कि बागी जो system होते हैं बागी जो भी शक्त हैं उनके ओपर भी क्या करेंगे वह इस command से उनकी monitoring होगी तो यह वाला message है इसके ओपर explain क्या हुआ है और हम देखेंगे इसके जो questions है वो किस तर से आप से पूछेंगे और आपको कैसे देना है पहला question how does the monitoring system tell that people are too tired to work safely कि जो monitoring system है वो क्या बाता देता है कि लोग है वो थके हुए है वो safely work नहीं कर पाते हैं तो देखिए study में आया था ना कि उनकी जो voice system मैं आवाज से पहचान लेते हैं कि वो fatigue है थाके हुए है तो इसमें क्या अंसर आ गया from voice pattern इसका answer क्या होगा from voice pattern यान कि जो voice pattern है हमारा उससे से हम उसको identify कर लेंगे कि यह आदमी थका हुआ है what is the purpose of analysis analysis करने का परपज क्या है आप किसी चीज की analysis करते हो उसका विसलेशन करते हो तो यह जो परपज है उसका अनलेशन करते हो अच्छी या फिर बूरी कोई भी उसकी बारे में कि इन फॉर्मेसेन लेते हो सब्सक्राइब करते यह जो फिर सब्सक्राइब कहना हुआ अपने के करते यह हो कि उसकी हो सब्सक्राइब ay को टालना यही उसका मैन पर पज़ यही उसका इनलेसिस करने का इस तरीका है ओके हाव डूद्र रिसर्ट्स व्यूद टेस्ट जो रिसेटर होते हैं जो रिसर्ट करने वाले जो ऐसे करते हैं तो यह क्या करेंगे प्रोमाइजिंग नहीं कि आसा जन्य टेस्ट जो क्या होउप लेज जस्ट सक्टे आपसा प्रिम्री ऐसने गालवीडह आगए लिया बैजुरोटी ओफ एयर आस्टेंट ऊकड्डीयस क्रदोशक में विस वजह से होती है कर देखिए उदर आपको सांफ न किस होते हैं इसके अंदर आपको साब साफ देरख एक है कि human जो एरर मानुई है उसकी वजह सरे मैं उससे कोई न कोई बहूँ करेगा तो इसे अंसर खाय और आगा इसमें जो स्टेट्मेंट का मतलब होता है कथन होता है कोई बात होती है ठीक है तो वो कौन सा है वो ट्रू है तो देखिए इस देश्ट प्रूव सक्सेश्फूल ओके देश्टम कोड़ यूजेज इन एनी मोड अफ ट्रांस्पोर्ट मेरे सबसे तो पहला यही है कि यहां पर जो हमारा टेस्ट हो वो सफल हो गया न कि इस पर जो एर जो पालेट होते हैं एर सिस्टम जो होता है एर कंट्रोलर जो होत सब्सक्राइब कि यहां पर यहां पर उनका यूज किया दा सकता था तो इस तरह से पहला पेशेज के आपको मैंने कराएं हैं नेक्स्ट देखिए सिंपल साही है अपन करेंगे यहां पर आपको बताने का तरीका बताओं कि कैसे कैसे आपको सोल करना है इसके अंदर आपको पैसे रेड करना है एक साम को क्या होता है एक जो वेल्डेस यंग मैन है इंटर करता है टेक्स्टाइल सोप में टेक्स्टाइल जानते हो क्या होता को टेक्स्टाइल बोलते है आप जो टेक्स्टैल की तो में एक्साम को वो गया अंटर किया उसने He was able to draw the attention of the salesman उसने salesman का जो attention है ध्यान है उसको ड्रा करने का खेंचने की योगी थाव है मतलब कैसे उसने attention को attract किया Who thought him reach and likely to make heavy purchase उसने उसको सोचा कि भाई तो reach है धन्वान है और heavy purchase करेगा बहुत ज़्यादा purchasing करेगा यह उसको क्या दिखाएगी उसको क्या दिखाएगी बहुत सुपीरियर परकार किया ने की सर्वसेस्ट जो वैराइटी जो थी ना सूट की उनकी लेंद शाडियां यह उसको दिखाएगी बट आफ्टर केजोली एक्जामीनिंग दें अक्समिक निरक्षन के बाद में अगले सक्षन पर चला गया कपड़े का जो भी दूसा था रेडिमेंट गूड्स वर बिइंग सोल एंड फर्दर ओन तो दा होजरी सेक्षन पहले वो रेडिमेंट जो समान था गूड्स था वहां पर चला गया उसके बाद में होजरी की जो सक्षन होता है होजर जानते हैं जुराव अगएरा ऐसे कुछ होते हैं उसको बोलते हैं होजरी ठीक है तो होजरी सक्षन पर चला गया यहां पिर यहां पर हलका सा देखा फिर यहां गया पिर हलका सा यहां देखा फिर यहां गया यहां यहां सपरिप्ला मतलब क्या होता है मकसद होता है इरादा होता है और उसे सेहलसमेन को इरादा क्या था उसका पता चल गया और उसने मनेजर का दिहान जो था अटेंशन था उसने उसको केजने कोशिश किवा यह वाले बात ऐसे दा मनेजर आज हम वट एक्ट ली वांटेड मानेजर ने पूछा कि तुम एक्ट चाहते क्या हो कर्टियस का मतलब क्या होता है जिसको बोलेंगे कर्टियस का मतलब क्या होता है इसे विभार उसने का कि मुझे तसरफ और सरफ क्या चीए एक जो सिस्ट विभार चीए क्या है इसी शोप के अंदर में किया ता उस ने कि उनको क्या सोचा किया रहे तो को इनको रीच आदमी है तो यहां पे उसके साथ में मतलब विभार किस तरह से किया गया वहती चांदर तरीके से विभार किया गया कि या यह तो हेवी पर्चेजिंग करेगा ठीक है तो कि रह से देखी इसके अंदर इन केजवल ड्रेस देट मौनिंग एंडर लेटल अटेंशन तब मेरी तरफ कह रहा है कि वह ध्यान नहीं दिया बिल्कुल लेटल अटेंशन दिया इस प्राइड वाज हट एंड वांटे टो असर्थ इंसेल वह उसका जो प्राइड जो था वह क्या हुआ उसकी जो भी उसके भावन है जो थी उनको चोट लगी और वह उसको स्विकार करवाना चाहता था यहाँ पर अच्छे पाने के लिए और उसने क्या कर दिया बिना किसी खरिदारी के उस दुकान को लेफ्ट कर दिया दो मेरी बाद शुख करने तो और चमुफित कर dissipate मेरी अट ऎराए उस चोप में पुरानी कपड़े पहनwyn के आया तब तो उसके साथ मेर अच्छा नहीं क्या गया और यह अच्छे कपड़े पहन के आया तब उन्हों Egyptianaces केद उसके साथ मेर अच्छा किया ऄ deben चीजों के बारे में ही उनको एहसास करवाना चाहता था अब देखिए आपके क्यूसन देखिए The young man was well-dressed because क्या कारण था? कि वह well-dressed में आया तो कारण क्या था? वह सरफ और सरफ उनको impress करना चाहता था He wanted to impress the salesman समझ लोने मेरी वाद उनका मकसद कहनी था purchasing करनी था उसको उनको impress करने का मकसद था The salesman in the soup are described as people who pay attention to यहाँ देखिए salesman होते हैं न जो दुकान के अंदर salesman था वो किस प्रकार से लोगों का अपने attention पे करता था तो देखिए इसके अंदर आपका आता है Only reach customers सरफ और सरफ ऐसे लोग जो रीज थे उनहीं की तरफ वो attention जो अपना पे करता था उनहीं की तरफ ध्यान देता था ऐसा उसको describe किया गया इसके अंदर समझाया गया मतलब कि salesman ऐसा था कि वो केवल और जो reach customer है उनहीं की तरफ देखता था वो सोचता था कि यह हैवी purchasing करेंगी दे यंग मैन मूड अवे टू दे होजरी सेक्षन जो यंग मैन था वो होजरी सेक्षन की तरफ चला गया because he was not interested in purchasing anything क्योंकि उसका नहीं था किसी भी चीज में purchasing करने का इसलिए वो एक सेक्षन में गया फिर दूसरे में गया फिर तीसरे में गया कि अलग अलग सेक्षन में जा रहा था हो सर्फ उनका ध्यान अटक्ट करने के लिए दब मानेजर आस्दा यंग मैन वाट ही वांटेड विकोज मानेजर नहीं उन से पूचा कि तुम चाहते क्या हो he wanted वो चाहता था कि उसके साथ में क्या किया जाए अच्छा विवहार किया जाए ठीक है यहां पे और कुछ नहीं चाहता था वो सरफ और सरफ यहीं चाहता था कि यहाँ पे salesman का जो ध्यान है वो in the different attitude of the young man different जो उसके attitude है अलग-अलग उनके जो विवहार है उनहीं को वो उनकी attack करवाना चाहता था कि भई यहाँ पे क्या हो गरीब की तरफ कैसा ध्यान है अमीर की तरफ कैसा ध्यान है तो वो सरफ यहीं उस आदमी की तरफ उसका जो attitude था वो different था जब वो ऐसादे कपड़े पहन के आया तब कैसा था और अच्छे कपड़े पहन के आया तब कैसा था तो यही वो चाहता था दे यंग मैन left without making purchases because he यहाँ पे देखिए बिना किसी परचेज के उसने दुकान को left कर दिया क्यों क्योंकि he had come only to make a point about in different attitude to the salesman वो जो salesman के अलग-अलग attitude थे उनको point out करवाना चाहता था वो उनको उससे एसास करवाना चाहता था कि यह वाली दिक्कत थे तेरह में इसको सुदार कर ले इस वज़े सुने उसने दुकान को सब छोड़ें क्योंकि उसको क्या नहीं करना था पर्चेजिंग नहीं करना था इस तरह से दोस्तों आपका जो हमने क्या डाला है comprehensive part डाला है आपका अगर response मिला तो इसके लिए आपके लिए important जो आपकी exam है upcoming exam है important exam है के लिए और लेकर अगर आपने क्या करा थोड़ा सा response अच्छा मिला तो otherwise तो चल रहा है कोई बात नहीं तो प्लीज लाइक एंड शेर थैंक्स फूर वोचिंग कर दो